नमस्कार किसान साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं टर्गा, एजिल और वीप सुपर के बारे में। इनको फसल में उपयोग करने का सही समय क्या है और इनकी आ, मात्रा कितनी हमें लेनी है, इन तीनों में से आ, बेस्ट कौन है ये भी हम आपको बताएंगे और साथ ही हम इसकी कीमत भी बताने जा रहे हैं। और साथ में किसान साथियों हम आपको ये भी बताएंगे कि इसमें से कौन सी दवाई है जो कितने प्रकार के खरपतवारों को नष्ट करती है। किसान साथियों वीडियो पूरा देखिएगा तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो किसान साथियों एक निवेदन आपसे, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। किसान साथियों हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहेंगे, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। तो किसान साथियों हम पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Targasuper और वीप सुपर और एजिल का जो हमको छिड़काव करना है उसका सही समय क्या है। किसान साथियों पहले बात कर लेते हैं हम Targasuper, वीप सुपर और एजिल के छिड़काव की। इसका जो कुछ ऐसी मुख्य फसलें हैं जिसमें आप इसका छिड़काव कभी भी कर सकते हैं, या तो शुरुआती दौर में करें या बीच में करें, तो आप उसको कभी भी अपनी फसल में किसी भी टाइम पे भी आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि धान में सोयाबीन, कपास, उड़द, ये जो फसलें हैं इनमें आप कभी भी इसका छिड़काव कर सकते हैं। फसल की कोई भी अवस्था हो किसान साथियों, आप इसका छिड़काव उस वक्त कर सकते हैं। अब कई किसान साथियों का कहना यह है कि जैसे मैं मेरी मुलाकात होती रहती है तो कई बार किसान साथियों इसे डरते हैं, फूल के टाइम पे डालने से डरते हैं, इस्तेमाल करने से डरते हैं कि कहीं फूल झड़ ना जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी खासियत यह है किसान साथियों, जो सक्रिय पत्ती के जो खरपतवार होते हैं ये उन्हें मारता है और उनका सफाया करता है। देखिए किसान साथियों, जब तक हमारी फसल में फूल आना शुरू होते हैं तभी ये जो सक्रिय पत्ती के जो खरपतवार होते हैं वो बड़े होते हैं और घने होने लगते हैं। तभी सही वक्त होता है कि तब हम Targasuper, Whipsuper, Agil का इस्तेमाल करें। सबसे पहले बात करेंगे Targasuper की। तो इसका जो टेक्निकल है वो है क्यूजालोफो इथाइल पाँच प्रतिशत ई सी। किसान साथियों ये चौड़ी पत्ती वाली फसलों में सक्रिय जो पत्तियां वाले जो खरपतवार होते हैं उसका ये नियंत्रण करता है, जैसे कि सांबा, बट्टा, मकड़ा घास, चिनियारी आदि को ये नियंत्रित करता है। Targasuper का जो उपयोग है वो हम सोयाबीन, कपास, मूंगफली, उड़द और प्याज में कर सकते हैं। अब इसका उपयोग जो हमें खेत में करना है किसान साथियों, उसमें हमको क्या करना है कि मात्रा जो हमें लेनी है वो 400 ml लेना है, आपको एक एकड़ के हिसाब से लेना है और 200 लीटर पानी में हमें इसका घोल तैयार करना है और एक एकड़ में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। अब इसकी अगर कीमत की बात करें किसान साथियों तो Targasuper का जो दाम है वो करीब बारह सौ रुपये है एक लीटर का।
अब बात कर लेते हैं किसान साथियों बायर कंपनी का वीप सुपर की। इसका टेक्निकल है फिनोक्सोप्रॉप पी एथिल नाइन ईसी के रूप में ये आता है। सांबा, बट्टा, चिनियारी, मकड़ा घास, सुनहरी घास, इसका ये सफाया करता है। अब किसान साथियों बात कर लेते हैं कि किन किन फसलों में इसका उपयोग हम कर सकते हैं। तो आप सोयाबीन, कपास, चावल, उड़द और प्याज में भी इसका आप उपयोग कर सकते हैं। इसकी मात्रा आपको लेनी है 350 ml की मात्रा आपको रखनी है, एक एकड़ के हिसाब से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और अगर कीमत की बात करें तो ये 14 से 1500 रुपये में आपको ये एक लीटर मिल जाता है। अब बात करते हैं किसान साथियों एजिल की। तो एजिल का जो टेक्निकल है वो है प्रोपेक्विज जोफॉफ 10% ईसी के रूप में ये आता है। किसान साथियों इसका उपयोग भी आप किसान साथियों इसका उपयोग भी आप सोयाबीन, उड़द, मूंगफली, प्याज आदि में कर सकते हैं। इसका उपयोग किसान साथियों आप साढ़े तीन सौ एम एल करीब आप ले सकते हैं और एक एकड़ में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और इससे भी आप किसान साथियों सांभा, बट्टा, चिनियारी, मकड़ा घास, सुनहरी घास, लाल सांभा आदि को आप इससे भी समाप्त कर सकते हैं। इसका एक लीटर का पैक किसान साथियों चौदह से पंद्रह सौ रुपये में आ जाता है। अगर हम इसकी तुलना तीनों की करते हैं किसान साथियों कि इसमें से तीनों में से बेस्ट कौन सा है, तो Targasuper की अपेक्षा एजिल और वीप जो है वो ज़्यादा बेस्ट है। तो किसान साथियों ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा किसान साथियों। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहेंगे, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। आप सभी का धन्यवाद।